Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं lav kumar और कोरोना संकट के बीच भारत के कई राज्यों में एक नई मुसीबत ने दस्तक दे दी है, जिसे तौकते या ताऊते कहा जा रहा है। ये एक चक्रवाती तूफान है जिसकी वजह से अब तक एक दर्जन लोगों की मौत हो चुकी है और ये केरल, कर्नाटक, गोवा जैसे राज्यों में तबाही मचाने के बाद आज सुबह महाराष्ट्र से टकराया, जिसकी वजह से यहाँ भी भारी तबाही देखने को मिली और मुंबई एयरपोर्ट को बंद करना पड़ गया। वहीं अब ये तूफान गुजरात से टकराने वाला है, जिसकी वजह से यहाँ लाखों लोगों पर खतरा मंडरा रहा है। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं कि ये इतना तबाही मचाने वाला तूफान तौकते कहाँ से उठा और अब तक कितना तबाही मचा चुका है। साथ ही ये भी जानेंगे इस तूफान का नाम तौकते कैसे पड़ा। तो चलिए शुरू करते हैं। तौकते तूफान की शुरुआत 14 मई की सुबह अरब सागर से हुई। सबसे पहले इसका असर केरल में देखा गया, जहां पर इसकी वजह से भारी बारिश हुई और तेज हवाएं चलने से सैकड़ों मकान क्षतिग्रस्त हो गए, पेड़ उखड़ गए और कुछ इलाकों में समुद्र की ऊंची लहरों ने भी भारी नुकसान पहुंचाया। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस तूफान की वजह से केरल में तीन लोगों की मौत हो गई और हजारों लोगों को राहत शिविरों में शिफ्ट करना पड़ा। वहीं केरल में तबाही मचाने के बाद इस तूफान ने कर्नाटक में अपना कहर बरपाया, जिसकी वजह से यहाँ भारी बारिश हुई और अब तक इस तूफान की वजह से यहाँ पे छः लोगों की मौत हो गई है। अधिकारियों ने बताया कि मलनाड और उसके आसपास के इलाकों में ये नुकसान हुआ है। वहीं गोवा में भी इस तूफान ने अपना कहर बरपाया है, जिसकी वजह से यहाँ पे 100 से ज्यादा घर बुरी तरह से तबाह हो गए और 500 से ज्यादा पेड़ गिरने की वजह से जगह-जगह पे रास्ते बंद पड़ गए हैं। वहीं यहाँ भी अलग-अलग हादसों में दो लोगों की मौत की खबर है। वहीं सोमवार सुबह से ही चक्रवाती तूफान तौकते का असर महाराष्ट्र के अलग-अलग हिस्सों में भी दिखाई दिया और मुंबई में भी सुबह से ही तेज हवाओं के साथ बारिश हो रही है, जिसकी वजह से शाम छह बजे तक मुंबई एयरपोर्ट को बंद रखा गया और कई जगहों पर लोकल ट्रेनों को भी रोक दिया गया। वहीं समुद्र में हाई टाइड के दौरान 10 से 13 फीट ऊंची लहरें देखने को मिली। इतना ही नहीं, इस तूफान की वजह से महाराष्ट्र के कोंकण में दो लोगों के मारे जाने की खबर है। वहीं इन सब के बीच एनडीआरएफ और फायर ब्रिगेड की टीमें लगातार बचाव कार्य में लगी हुई हैं। वहीं प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने इस तूफान से निपटने के लिए तैयारियों का जायजा लिया। प्रधानमंत्री मोदी ने गुजरात के सीएम विजय रूपाणी से फोन पर बात करके इस चक्रवात से निपटने के लिए राज्य की तैयारियों पर चर्चा की और केंद्र सरकार की ओर से राज्य को हर संभव मदद का आश्वासन दिया। वहीं ये बताया जा रहा है कि इस तूफान के गुजरात से टकराने से पहले डेढ़ लाख लोगों को उनके घरों से निकालकर सुरक्षित स्थान पर पहुंचा दिया गया है, जिससे कम से कम नुकसान हो। वहीं imd यानी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के अनुसार तौकते भीषण चक्रवाती तूफान में तब्दील हो गया है और 17 मई की रात में गुजरात तट तक पहुंचने की संभावना है, जिसकी वजह से यहां पर 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने का अनुमान है। वहीं चलिए अब जानते हैं इस तूफान का नाम तौकते क्यों रखा गया है। दुनिया में वैसे तो उन्नीस से ही तूफानों का नाम रखना शुरू हो गया, लेकिन भारत में 2004 से तूफानों का नाम रखना शुरू हुआ। तब भारत, बांग्लादेश, मालदीव, म्यांमार, ओमान, पाकिस्तान, श्रीलंका और थाईलैंड ने मिलकर नाम देने का एक फॉर्मूला बनाया। इसके मुताबिक सभी देशों ने अपनी ओर से नामों का एक लिस्ट वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन को दी और बारी बारी से इस रीजन में आने वाले तूफानों का नाम रखना शुरू हो गया। और इस बार इस तूफान का नाम म्यांमार का दिया हुआ नाम तौकते पर रखा गया है। म्यांमार में इस प्रजाति की एक हिंसक छिपकली होती है जो बहुत ही शोर मचाती है और इसी पर इस तूफान का नाम रखा गया है, जो भारत के कई राज्यों में भारी तबाही मचा चुका है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for listening.